नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Car Quest में। मेरा नाम है विनय कंबोज। जैसे आप सभी जानते हैं कि अभी हरियाणा के अंदर लॉकडाउन है, तो हमारे लिए पॉसिबल नहीं है कि हम किसी भी कार का डिटेल्ड वॉक अराउंड वीडियो या फिर टेस्ट ड्राइव वीडियो आपके लिए लेकर आ सके। और ये जो लॉकडाउन है ये हमारी safety के लिए है। तो ये जो वर्ड है safety, आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले safety वर्ड का आ, हम मैच करेंगे कोविड के साथ कि वहाँ पे इसका कितना ज़्यादा यूजेज है और कितनी इंपॉर्टेंस इसकी है। फिर हम बात करेंगे safety वर्ड की ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर कितनी अहमियत है। सबसे पहले कोविड के साथ हम safety वर्ड को यूज़ करते हैं, आप सभी जानते हैं, फिर भी मैं एक बार आपको बता देता हूँ कि आपको कोविड से बचने के लिए मास्क का यूज़ करना है, social distancing का आपको पालन करना है अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं, और जो है आपको सैनिटाइज़ करना है, अपने हाथ को रेगुलरली आपको सैनिटाइज़ करने हैं या फिर इनको वॉश करना है साबुन के साथ। देन आपने देखा ही है कि ये पहले क्या था कि जब फर्स्ट वेव आई थी तो हम इन सब safety मेजर्स का यूज़ कर रहे थे, जिसकी वजह से जो corona के केसेस थे वो काफ़ी ज़्यादा लिमिटेड थे। लेकिन कुछ टाइम के बाद हमने ये safety मेजर्स लेना बंद कर दिए, जिसकी वजह से ये जो सेकेंड वेव आई है, अब जो लॉसेज हो रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा हो रहे हैं और जो केसेस भी आ रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप घर पे रहिए, जब आपको बहुत ज़रूरी काम है तभी आप घर से बाहर निकलिए और इन सभी safety मेजर्स का आप यूज़ कीजिए। अब बात करते हैं इस safety वर्ड का ऑटोमोबाइल के अंदर क्या रिलेशन है। सबसे पहले जब भी आप कोई नई कार अपने लिए परचेज़ करते हैं तो वहाँ सबसे पहले आप देखते हैं कि आपको उसके अंदर क्या safety फीचर्स मिल रहे हैं, जैसे एयर बैग्स अवेलेबल हैं या नहीं, ई एस पी आपको मिल रही है, ए बी एस ब्रेक्स, तो ये सब safety फीचर्स आप उसके अंदर देखते हैं। देन जो सेकंड चीज़ आप देखते हैं वो देखते हैं कि उस गाड़ी की क्रैश टेस्ट रेटिंग क्या है, और वो रेटिंग हमें बताने के लिए ग्लोबली काफ़ी एजेंसीज़ है, जैसे global ncap है, gncap आप बोल सकते हैं, एशियन ncap, यूरो ncap, तो इस तरह की एजेंसीज़ है जो हमें बताती हैं कि ये कार आपके लिए कितनी safe है, 5 स्टार में से इस गाड़ी को कितनी रेटिंग मिलती है, 3 star, 2 star, 5 star, 0 star, तो इस तरह से हमें पता लगता है। देन उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है, वो है ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करना। तो जब भी आप ड्राइव कर रहे हैं, आप मोटरसाइकिल चला रहे हैं या भी आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं, तो जब भी आप ड्राइव कर रहे हैं तो आपका जो फोकस होना चाहिए वो 100% Driving पे होना चाहिए, जिससे आप खुद को और सामने वाले को लॉस से बचा सकते हैं। तो आप जो बात करेंगे, हम एक ये सीरीज़ हम स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है Choti Choti magar Moti Baatein, और इसके अंदर हम छोटी-छोटी videos लेकर आएंगे जिनके अंदर हम इन्हीं छोटी-छोटी गलतियों के बारे में बात करेंगे। जैसे आप ड्राइव कर रहे हैं, आपने देखा ही होगा, आप ड्राइव कर रहे हैं, कोई सडन ब्रेक अप्लाई कर देता है या फिर एकदम से टर्न ले लेता है या फिर गाड़ी को गलत जगह पे पार्क कर देते हैं, जिसकी वजह से जो सामने बंदा आ रहा है उसको लॉस होता है और जिसने ये गलत काम किया है, गाड़ी खड़ी की है, उसको भी लॉस होता है। तो इस सीरीज़ को सक्सेस करने के लिए आप लोगों को हमें हमारी हेल्प करनी है। और वो किस तरह करनी है, जब भी आप ड्राइव करते हैं, बाहर जाते हैं, तो आपने काफ़ी लोगों को देखा होगा जो इस तरह से ड्राइव करते हैं, गलत ड्राइव करते हैं। तो वो आपने जो भी आपका एक्सपीरियंस रहा वो हमारे साथ आपको शेयर करना है। और उसको शेयर करने के लिए हमारी जीमेल आईडी आपको सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, इस पे हमारे पास आप मेल कर सकते हैं या फिर एक छोटी सी वीडियो बनाकर भी आप हमारे पास सेंड कर सकते हैं। और जो दूसरी सपोर्ट आपकी हमें चाहिए वो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन safety जो ये हमारे ट्रैफिक रूल्स हैं इनके बारे में जान सके। तो हर वीडियो के अंदर हम एक ट्रैफिक रूल के बारे में बात करेंगे और आपको उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। वो आप कैसे करते हैं वो आप सभी को पता है कि यूट्यूब पे आपको शेयर करना है, फेसबुक पे शेयर करना है, व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे, हर जगह इसको शेयर करना है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि हम इन सेफ ट्रैफिक रूल्स और safety रूल्स के बारे में बात करेंगे। तो इस वीडियो का जो पहला रूल है वो है कि जब भी आप घर से या ऑफिस से आप निकलते हैं, आपने कहीं पे भी गाड़ी पार्क की है, तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, आपको अपनी गाड़ी के चारों तरफ एक बार घूमना है, गाड़ी को प्रॉपर चेक करना है कि कोई वहाँ पे कोई एनिमल उसके नीचे तो नहीं है, या कोई छोटा बच्चा आपने कहीं घर के पास पार्क किया और कोई छोटा बच्चा उसके आगे या पीछे कहीं है, तो वो आपको चेक करना है। और दूसरा फ़ायदा इसका क्या होगा कि आप गा-, आपकी गाड़ी के जो सभी फोर टायर्स हैं उसके अंदर आप टायर प्रेशर भी देख सकते हैं कि किस टायर के अंदर आपको रिक्वायरमेंट है हवा फिल कराने की। तो इससे आपकी भी safety इंक्रीज़ होगी जब आप ड्राइव करेंगे और सामने वाले की भी safety इंक्रीज़ होगी। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।